हे व्हाट्सअप गाइस क्या हाल चाल है? फाइनली iOS 17 का जो Public Beta अपडेट है, वो मोस्ट ऑफ़ iPhone यूजर्स के लिए अवेलेबल हो चुका है। काफ़ी बंदों को गाइस यहाँ पर iOS 17 का जो बीटा अपडेट है, उसको इंस्टॉल करना है उसके iPhone में, बट काफ़ी लोगों को पता नहीं है कैसे किया जाता है और ये सेफ़ है या फिर नहीं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी डिवाइस में अभी भी iOS 16 का जो अपडेट है वो इंस्टॉल है और आपको यहाँ पर लेटेस्ट फीचर iOS 17 के यूज़ करने हैं तो कैसे करना है। तो गाइस आज की इस वीडियो के साथ बने रहना, मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप अपने डिवाइस में iOS 17 को जो अपडेट है उसको डाउनलोड कर सकते हैं और वो भी किसी यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट किए बिना। तो सबसे पहले गाइस अगर आप जाएँगे अपने सफारी में, याद रखिए आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ सफारी ब्राउज़र ही यूज़ करना है, चाहे आप अपने iPhone में करते हो, मैक में करते हो या फिर आईपैड में करते हो। आपको गाइस यहाँ पर जाके सर्च करना है beta dot apple dot com. यहाँ पर जो वेबसाइट की लिंक है आप याद रखिए डिस्क्रिप्शन में मैं उसको दे दूँगा। यहाँ पर जाके आपको सिंपल सा गो बटन पर टैप करना है। अब यहाँ पर जैसे ही वेबसाइट ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं Apple beta software प्रोग्राम का काफी सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले गाइस क्या करना है, अगर आपके पास ऑलरेडी Apple का जो Apple आईडी है वो है तो आपको यहाँ पर साइन इन बटन पर टैप कर लेना है। साइन इन बटन पर टैप करते ही गाइस आपका एक नया Apple का जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको वेरीफाई करने के लिए बोलेगा। तो सिंपल सा आपका यहाँ पर कंटिन्यू करना है, अपना फेस आईडी यहाँ पर एंटर करना है और आप लोगों का यहाँ पर जो Apple आईडी है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का जो आगे का प्रोसेस है वो आपको करना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का एग्रीमेंट आप लोगों को देखने को मिल जाता है, जहाँ पर Apple का कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है कि काफी सारे यहाँ पर एरर है, बग्स है, ऐसा कुछ आपको बीटा अपडेट में देखने को मिल सकता है। तो आपको यहाँ पर एग्री पर टैप कर देना है। गाइस याद रखिए ये बीटा प्रोग्राम है तो यहाँ पर काफी सारी बग्स तो होने ही वाली है। अब यहाँ पर जैसे ही टैप करेंगे तो आपको iOS, iPad, macOS, tvOS जो भी चूज करना है उसको सिलेक्ट करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है उसको आपको फॉलो अप कर लेना है। यहाँ पर लिखा है एनरोल योर iOS device, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको टैप करना है। टैप करते ही गाइस आप लोगों को यहाँ पर अगेन बोला जाएगा कि आपका iOS का जो डिवाइस है उसको आप बैकअप कर लीजिएगा। अब यहाँ पर सब कुछ करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, दो ऑप्शन दिया गया है। अगर आप यहाँ पर बीटा प्रोफाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पर लिखा है ओपन बीटा अपडेट्स। जैसे ही यहाँ पर आप टैप करेंगे तो गाइस आप लोगों को यहाँ पर जो Public Beta उसका जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। हालाँकि डेवलपर बीटा नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि इसके लिए आपको यहाँ पर मोर पे आउट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन है, iOS 16 public beta या फिर iOS 17 public beta। तो आपको क्या करना है, iOS 17 public beta है उसको यहाँ से चूज कर लेना है। तो अब जब भी नया अपडेट आएगा iOS 17 beta का वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि आपको यहाँ पर कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था, बट अब यहाँ पर आप लोगों को ये जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है।
अगर यहाँ पर टैप करेंगे तो वैसा ही ऑप्शन अगेन आप लोगों को शो करेगा। अब यहाँ पर आपके डिवाइस में अभी कोई नया iOS 17 का अपडेट है वो शो नहीं करता है, तो क्या करना है, सिंपल सा आपका जो सेटिंग ऐप्स है उसको क्वाइट फोर्स कर दीजिए। इसके बाद जाइए जनरल में और जाके एक बार कंफर्म कीजिए क्या आपको अपडेट सॉफ्टवेयर अपडेट में मिला या फिर नहीं। अगर नहीं मिलता है तो आप अपना जो फोन का डिवाइस है उसको रिस्टार्ट कीजिए और आपका जो यहाँ पर नया अपडेट है वो आ जाएगा। फाइनली गाइस यहाँ पर बात करें कौन सा अपडेट चलता है, तो Apple का जो iOS 17 beta 3 है जो कि इसकी साइज है करीब करीब छह पॉइंट बारह जीबी, तो वो आप लोगों को यहाँ पर डाउनलोड करना पड़ेगा। और याद रखिए कंटिन्यूस इंटरनेट होना चाहिए तो ही गाइस ये आपकी डिवाइस में वर्क करेगा। तो इसके बाद आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल बटन पर टैप कर लेना है। पुअर कनेक्शन है तो आपका डाउनलोड बटन यहाँ पर शो ही नहीं करेगा। स्ट्रॉन्ग वाईफाई कनेक्शन कीजिए फिर ही आपके यहाँ पर अवेलेबल होने वाला है। तो यहाँ पर iOS 17 इंस्टॉल करने से पहले कुछ बातें आपको याद रखना है। बीटा अपडेट है तो काफी सारा प्रॉब्लम, काफी सारी बग्स आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो उससे पहले आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जाना है अपनी प्रोफाइल में, iCloud में, और आप लोगों को अपना जो iCloud का बैकअप है वो कर लेना है। बैकअप नाउ पर टैप करके आप iCloud का जो बैकअप है वो ले सकते हैं, पर उसके लिए आपके पास iCloud में स्टोरेज फ्री होना चाहिए। अब इसके बाद गाइस यहाँ पर काफी सारी बग्स की वजह से कुछ हो सकता है कुछ ऐप वर्क ना करे, तो ये भी गाइस बात आपको याद रखनी है। सो आई होप गाइस आप लोगों को पता चल गया किस तरह से iOS 17 beta को आप अपने iPhone में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।